हेलो दोस्तों, welcome to AMC classes. आज हम रेलवे से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। साथ ही दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेलवे से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फर्स्ट है, रक्त का लगभग कितने प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? तो रक्त का लगभग 60% भाग प्लाज्मा होता है, मतलब option A is correct. Next है, मानव में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है? तो यह है उत्सर्जन से संबंधित, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो हम जान लेते हैं। पहला क्वेश्चन जो है, रक्त का लगभग कितने प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है, उसकी डिटेल क्या है तो वो देख लेते हैं। प्लाज्मा रक्त का हल्के पीले रंग का तरल होता है, ये थोड़ा क्षारीय होता है। प्लाज्मा साफ, पारदर्शी और आधारभूत तरल है। ये रक्त का लगभग 55 से 60% भाग बनाता है। इसमें 90 से 92% भाग पानी होता है और बाकी 8 से 10% भाग में कई कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ मौजूद रहते हैं। प्लाज्मा में सबसे ज़्यादा मात्रा में प्लाज्मा प्रोटीन पाए जाते हैं, जो मुख्य रूप से एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन्स, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन से मिलकर बने होते हैं। रक्त के परासरण दाब को निर्धारित करना इनका कार्य होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था उसकी डिटेल देख लेते हैं। मानव में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है, ये हमने देखा था, तो देखते हैं उत्सर्जन से संबंधित था। अब इसकी डिटेल क्या है। किसी जीव के शरीर से विषाक्त या अपशिष्ट को बाहर निकालने की प्रक्रिया उत्सर्जन कहलाती है। कार्बन डाइऑक्साइड और यूरिया मानव शरीर द्वारा उत्सर्जित किए जाने वाले प्रमुख अपशिष्ट हैं। कार्बन डाइऑक्साइड श्वसन की प्रक्रिया से पैदा होता है और यूरिया यकृत मतलब लीवर में अप्रयुक्त प्रोटीन के अपघटन से बनता है। मानव शरीर में इन्हें बाहर निकालना अनिवार्य है क्योंकि इनका मानव शरीर में संचित होना जहरीला होता है और ये उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। शरीर से अपशिष्ट बाहर निकालने के लिए अलग-अलग अंग होते हैं। ये अंग हैं फेफड़े और वृक्क। फेफड़े मतलब लंग्स, वृक्क मतलब किडनी। हमारे फेफड़े कार्बन डाइऑक्साइड का और वृक्क यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, इसलिए वृक्क मानव शरीर का प्रमुख उत्सर्जक अंग है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वालों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वालों को अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार दिया जाता है, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब देख लेते हैं, समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई किस इकाई से नापी जाती है? तो समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई डॉब्सन इकाई से नापी जाती है, मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो हम जान लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या था कि वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वालों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता था, तो उसकी डिटेल हम देख लेते हैं। राज्य सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण, वन विकास एवं वन्यजीव सुरक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्तियों, संस्थाओं को प्रतिवर्ष अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार से राज्य स्तर पर सम्मानित किया जाता है। यह पुरस्कार राज्य स्तर पर पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वालों के लिए सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसमें एक लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। यह है अमृता देवी बिश्नोई अवार्ड की पिक्चर। अब देख लेते हैं समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई की इकाई किससे नापी जाती है, तो वो देख लेते हैं। ओजोन परत की खोज 1913 में फ्रेंच वैज्ञानिक चार्ल्स फब्रे और हेनरी विस्सोन ने की। इसके गुणों का अध्ययन वैज्ञानिक डॉब्सन ने किया। उन्होंने इसकी मोटाई नापने के लिए स्पेक्ट्रोफोमीटर विकसित किया। उन्हीं के नाम पर ओजोन परत की मोटाई डॉब्सन इकाई से नापी जाती है। तो उन्होंने मोटाई नापने के लिए, ओजोन परत की मोटाई नापने के लिए किसका विकास किया था, तो स्पेक्ट्रोफोमीटर का विकास किया था। ये है समताप मंडल, ओजोन परत और समताप मंडल की ये मोटाई बताई हुई है इसमें। नेक्स्ट, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? तो सूर्य की ऊर्जा परमाणु संलयन से उत्पन्न होती है, मतलब ऑप्शन ए इज करेक्ट. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो पृथ्वी पर जलचक्र को शक्ति प्रदान कौन करता है? तो पृथ्वी पर जलचक्र को शक्ति सूर्य प्रदान करता है, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं क्या है। पहला है सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है, तो इसकी डिटेल देख लेते हैं। सूर्य की ऊर्जा न्यूक्लियर फ्यूजन यानी परमाणु संलयन से पैदा होती है। फ्यूजन या संलयन में आमतौर पर परंपरागत आणविक भट्टियों का इस्तेमाल किया जाता है, जो आकार में बड़ी और महंगी होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था तो देख लेते हैं, पृथ्वी पर जल चक्र को शक्ति कौन प्रदान करता है? तो इसकी डिटेल देख लेते हैं। जल चक्र सूर्य की ऊर्जा से प्रेरित होता है। सूर्य समुद्र की सतह और अन्य सतह के पानी को गर्म करता है। तरल पदार्थ वाष्पीकरण और बर्फ को विशेष रूप से ठोस से गैस तक बदल देता है। ये सूर्य संचालित प्रक्रिया जलवाष्प की संरचना में वायुमंडल में मौजूद पानी को स्थानांतरित करती है। नेक्स्ट, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय थे, मतलब ऑप्शन ए इज करेक्ट. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो निम्नलिखित में से कौन नोबल धातु है? तो नोबल धातु है सिल्वर, मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे, तो इसकी डिटेल क्या है वो देखते हैं। ब्रह्म समाज भारत का एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन था जिसने बंगाल के पुनर्जागरण युग को प्रभावित किया। इसके प्रवर्तक राजा राम मोहन राय अपने समय के विशिष्ट समाज सुधारक थे। 20 अगस्त 1828 में ब्रह्म समाज को राजा राम मोहन राय और द्वारकानाथ टैगोर ने स्थापित किया था। अब देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी नोबल धातु है, तो इसकी डिटेल क्या है। रसायन विज्ञान में उत्कृष्ट धातुएं या राज धातुएं वे धातुएं हैं जिनका आर्द्र वायु के संपर्क में रहने के बावजूद क्षरण और ऑक्सीकरण बहुत कम होता है। रजत, स्वर्ण, प्लेटिनम, रोडियम, पैलेडियम आदि प्रमुख उत्कृष्ट धातुएं हैं। नेक्स्ट, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है, मतलब option A is correct. Next है, किस सरकार ने मो सरकार अभियान लॉन्च किया है? तो मो सरकार अभियान उड़ीसा सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है, मतलब ऑप्शन डी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं। पहला है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, इसकी डिटेल जो है वो देख लेते हैं। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में श्रीनगर से 22 किलोमीटर दूर है। इसका मुख्य जानवर बारहसिंगा है। दाचीगाम का मतलब है 10 गांव। समुद्र तल से पार्क की औसत ऊंचाई 2990 मीटर है। अब देखते हैं किस सरकार ने मो सरकार अभियान लॉन्च किया है, इसकी डिटेल क्या है। तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने गांधी जयंती के अवसर पर मो सरकार अभियान लॉन्च किया। इस अभियान के तहत लोगों को उत्तम सरकारी सेवा दी जाएगी। इस अभियान के तहत सरकारी दफ्तरों में काम करवाने के लिए आने वाले लोगों से फीडबैक ली जाएगी। फीडबैक के आधार पर सरकारी कर्मचारियों को रैंकिंग दी जाएगी। नेक्स्ट, विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है। तो विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है जलवाष्प, मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब नेक्स्ट है, नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है? एक बार फिर देखते हैं क्वेश्चन क्या है। नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है? तो यह बदल दिया जाता है डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया द्वारा, मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं। विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस की जो डिटेल है वो देखते हैं। जलवाष्प सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है। यह साफ आसमान में 36 से छियासठ और बादलों वाले आकाश में छियासठ से छियासी प्रतिशत ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है। अब नेक्स्ट जो है वो नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है, तो इसकी डिटेल देख लेते हैं। नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के द्वारा बदल दिया जाता है। नेक्स्ट, शब्द विषुव विषुवत रेखा संदर्भित करता है, तो शब्द विषुव या विषुवत रेखा संदर्भित करता है दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं, मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब देखते हैं पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने प्रकाशित किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को आर्थर ट्रांसले ने प्रकाशित किया था, मतलब ऑप्शन ए इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं। शब्द विषुव संदर्भित करता है, तो इसकी डिटेल क्या है? विषुव शब्द संस्कृत से लिया गया है और इसका शाब्दिक अर्थ दिन और रात्रि के समान होने से है। इक्विनॉक्स शब्द लैटिन भाषा के शब्द इक्वस मतलब समान और नॉक्स मतलब रात्रि से लिया गया है। यदि दो लोग भूमध्य रेखा से समान दूरी पर खड़े हों तो उन्हें दिन और रात की लंबाई बराबर महसूस होगी। अब देख लेते हैं पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने प्रकाशित किया था, तो इसकी डिटेल क्या है। ब्रिटिश पारिस्थितिकी विज्ञान शास्त्री आर्थर टॉन्सले ने बाद में इस शब्द को पारिस्कृतिक करते हुए यह वर्णन दिया कि यह पूरी प्रणाली न केवल जीव परिसर है, लेकिन इसमें सभी भौतिक कारकों का पूरा परिसर भी शामिल है, जिसे हम पर्यावरण कहते हैं। टॉन्सले ने बाद में इकोटोप शब्द के प्रयोग द्वारा पारितंत्र के स्थानिक हद को परिभाषित किया। नेक्स्ट, पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो पौधे का वो कौन सा हिस्सा है जो पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो वो हिस्सा है जाइलम, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब देख लेते हैं उद्भव का सिद्धांत मतलब थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का प्रतिपादन किसने किया था? तो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह किया था चार्ल्स डार्विन ने। चार्ल्स डार्विन द्वारा उद्भव का सिद्धांत या थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का प्रतिपादन किया गया था, मतलब ऑप्शन ए इज करेक्ट. अब इससे जुड़ इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं हम। पहला क्या था कि पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो हमने देखा था जाइलम करता है। अब इससे जुड़ी हुई जो डिटेल है वो पूरी देखते हैं हम क्या है। जाइलम ऊतक पौधे में जल का परिवहन करता है। पौधे जड़ के द्वारा मिट्टी से जल को अवशोषित करते हैं। इस जल में पौधे के विकास के लिए अन्य आवश्यक खनिज तथा लवण भी विलेय के रूप में उपस्थित रहते हैं। अब नेक्स्ट है कि उद्भव का सिद्धांत मतलब थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का प्रतिपादन किसने किया था? तो डिटेल देखते हैं। चार्ल्स डार्विन का मत था कि प्रकृति क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है। उनका मानना था कि हम सभी के पूर्वज एक हैं। हर प्रजाति चाहे वह पेड़ की हो या फिर जानवर या मानव की, सभी एक दूसरे से संबंधित हैं। साल अठारह में डार्विन ने थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को दुनिया के सामने रखा था। नेक्स्ट, भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहाँ पर किया था? तो भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा ऑपरेशन मेघदूत का संचालन सियाचिन में किया गया था, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब देख लेते हैं नेक्स्ट, ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सूखने का क्या कारण है? तो ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सूखने का कारण है कैपिलरी प्रक्रिया, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं। तो पहला है, भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहाँ किया था? तो इसकी डिटेल है, ऑपरेशन मेघदूत भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जे के लिए भारतीय सशस्त्र बलों के ऑपरेशन के लिए कोड नाम था, जो सियाचिन संघर्ष से जुड़ा था।
तेरह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को शुरू किया गया यह सैन्य अभियान अनोखा था, क्योंकि दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित युद्ध क्षेत्र में पहली बार हमला शुरू किया गया था। अब देख लेते हैं ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सूखने का क्या कारण है, इसकी डिटेल क्या है। तो ब्लॉटिंग पेपर, जिसे कभी-कभी द्विगुणित कागज कहा जाता है, एक अत्यधिक शोषक कागज है। यह कागज या वस्तुओं की सतह से तरल पदार्थों जैसे स्याही या तेल अवशोषित करने के लिए उपयोग किया जाता है। अतिरिक्त तरल पदार्थ को निकालने के लिए मुख्य रूप से बिबुलस पेपर के रूप में संदर्भित ब्लॉटिंग पेपर का उपयोग किया जाता है। त्वचा के तेल और मेकअप को हटाने में सहायता के लिए ब्लॉटिंग पेपर को कॉस्मेटिक के रूप में भी बेचा गया है। नेक्स्ट, इकोलॉजी शब्द किसने प्रतिपादित किया था? तो इकोलॉजी शब्द किसने प्रतिपादित किया था? तो ये किया था अर्नेस्ट हैकल ने। अर्नेस्ट हैकल द्वारा इकोलॉजी शब्द को प्रतिपादित किया गया था, मतलब ऑप्शन डी इज करेक्ट. अब देखते हैं नेक्स्ट, प्रथम भारतीय संचार उपग्रह का क्या नाम था? तो प्रथम भारतीय संचार उपग्रह का नाम था एप्पल, मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब इन दोनों क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो डिटेल्स हैं वो देख लेते हैं हम। पहला है इकोलॉजी शब्द किसने प्रतिपादित किया था, तो इसको डिटेल में देखते हैं क्या है। अंग्रेजी भाषा का इकोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों ओइकास और लोगोस से मिलकर बना है। ओइकास का अर्थ घर या रहने का स्थान है तथा लोगोस का अर्थ अध्ययन या चर्चा है। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम सन 1868 में रिटर महोदय ने किया था, लेकिन इसको पूर्ण रूप से परिभाषित और विस्तृत अध्ययन का श्रेय जर्मन जीव वैज्ञानिक अर्नेस्ट हैकल को जाता है। इकोलॉजी या पारिस्थितिकी विज्ञान पारिस्थितिकी का अध्ययन कराने वाली पर्यावरण की एक शाखा है। इसकी स्थापना 1866 में अर्नेस्ट हैकल ने की। अब देखते हैं नेक्स्ट, प्रथम भारतीय संचार उपग्रह का क्या नाम था, तो इसकी डिटेल क्या है। भारत का पहला संचार उपग्रह एप्पल एरियान पैसेंजर नीतभार परीक्षण। एप्पल एक परीक्षणात्मक संचार उपग्रह था जिसे 19 जून 1981 को ठीक 35 वर्ष पहले कोरू फ्रेंच गयाना से एरियान वन द्वारा सफलतापूर्वक प्रमोचित किया गया था। यह भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। Thank you so much.
दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन पर दी हुई लिंक में क्लिक करें।